मैं उत्तर प्रदेश के मेरठ के रहने वाला हूँ और मेरे मामा मामी जी भी मेरठ में रहने वाले हैं। आज से लगभग एक साल पहले जब मेरे मामा ऑफिस के काम से एक महीने के लिए बम्बई चले गए थे तो उन्होंने फ़ोन से मुझे कहा, तुम्हारी मामी अकेली है घर में, तुम उसके पास आकर रहो। मामा के दो बच्चे हैं जो छः और दस वर्ष के हैं। मुझे मामा के यहाँ आए अभी दो दिन ही हुए थे कि मैंने देखा कि मामा के यहाँ एक आंटी जी बहुत ही आया करती थी, जो पड़ोस में ही रहती थी। उनके पति ने उन्हें तलाक दे दिया था। उनकी उम्र लगभग पैंतीस वर्ष की होगी। देखने में गोरी, लंबी, चौड़ी, उभरे हुए वक्ष उनकी सुंदरता को और भी बढ़ा देते हैं। देखने में एकदम ज्वाला लगती थी। समझ में नहीं आता था कि इतनी सुंदर औरत को कोई कैसे तलाक दे सकता है। मेरी उम्र लगभग पच्चीस वर्ष और मुझे वैसे भी औरतों से बात करने में बहुत मज़ा आता है। उन्होंने मुझे जब पहली बार देखा तो एकदम देखकर नज़रें झुका ली। तभी मेरी मामी ने उन्हें मेरे बारे में बताया। उसके बाद तो हम दोनों का सिलसिला ऐसा शुरू हुआ कि हम दोनों एक दूसरे से बहुत घुल मिल गए थे। एक दिन मामी को बच्चों के पेरेंट्स मीटिंग में जाना था तो जाने से पहले बोली, राजू मैं जा रही हूँ, अगर तुम्हारा मन ना लगे तो तुम पास ही आंटी के घर चले जाना। मुझे लौटने में देर हो सकती है क्योंकि मुझे वहाँ से मार्केट भी जाना है। यह कहकर मामी तो चली गई। मैं बहुत देर तक इधर उधर टहलता रहा। उसके बाद मैंने घर का ताला लगाया और आंटी के घर चला गया। आंटी घर पर अकेली लेटी हुई थी। घर का दरवाज़ा खुला हुआ था। आंटी डबल बेड पर लेटी हुई कुछ सोच रही थी। अचानक मुझे देखकर चौंक गई। उन्होंने सूट पहना हुआ था। उस दिन मैंने देखा कि आंटी के स्तन काफ़ी बड़े थे। वे मुझे देखकर अपना दुपट्टा अपने कंधे पर डालती हुई बोली, अरे राज तुम आओ, अच्छा हुआ तुम आ गए। मेरा मन नहीं लग रहा था, तुमसे मन भी लग जाएगा। मैंने कहा, हाँ मैं भी बोर हो रहा था, मामी बाहर गई हुई है, अच्छा किया कि तुम यहाँ चले आए, अब हम दोनों खूब बातें करेंगे। और मैं भी उनके बिस्तर पर लेट कर बातें करने लगा। मैंने गौर से देखा कि आंटी की आंखें लाल हो रही थीं, ऐसा लग रहा था कि जैसे वो रो रही हों। मैंने पूछा, क्या हुआ आंटी, मुझे ऐसा लग रहा है कि शायद आप रो रही थी। आंटी बोली, कुछ नहीं, ऐसे ही पुरानी बातें याद आ गई। मैंने कहा, मुझे तो बता सकती हो, मुझे अपना दोस्त ही मान लो। आंटी बोली, राज तुम नहीं जानते मुझे अकेले रहने में कितनी परेशानियों का सामना करना पड़ता है, मेरा इस दुनिया में कोई नहीं। मैंने कहा, आंटी आप मुझ पर भरोसा कर सकती हो, आज से मैंने आपको अपना प्रिय दोस्त मान लिया है, क्या आप मुझे अपना दोस्त नहीं मान सकती?
आप अपना गम मुझसे कहकर दूर कर सकती हो। आंटी इतना सुनते ही मुझसे लिपट कर रोने लगी। उस दिन के बाद पता नहीं क्यों आंटी ने मेरे दिल में जगह बना ली और वे भी मुझे पसंद करने लगी। फिर तो मैं उनके पास रोज़ जाने लगा और वे भी अपना सारा काम छोड़कर मुझसे घंटों बातें करने लगी। एक दिन जब मैं उनके घर गया तो देखा कि वे कपड़े बदल रही थी। उन्होंने पेटीकोट ब्लाउज़ पहन रखा था और साड़ी पहनने जा रही थी। ऐसा लगता था जैसे वे कहीं जा रही हो। जैसे ही उन्होंने मुझे देखा तो वे रुक गई और बोली, आज राज आओ बैठो, मैं मार्केट जा रही हूँ। लेकिन जाने क्यों वे मुझे उस दिन बहुत सुंदर लग रही थी। मैंने कहा, मैं यहीं खड़ा रहूँगा और मैं कुछ देर उन्हें देखता रहा। उन्हें इस तरह देखकर मेरी उत्तेजना बढ़ रही थी। वो गोरा गोरा गदराया हुआ जिस्म, उस पर बड़े बड़े स्तन ब्लाउज से बाहर निकले ही जा रहे थे। आंटी बोली, ऐसे क्या देख रहे हो? मेरा ध्यान एकदम से टूटा। मैंने कहा, आंटी मैं सोच रहा हूँ कि आप इतनी सुंदर हो, कोई कोई भी अपनी जान से ज़्यादा आपको प्यार कर सकता है, फिर आपको अंकल ने कैसे छोड़ दिया? तभी आंटी मेरे पास आई और मेरे गले में अपने हाथों को डालते हुए बोली, क्या तुम मुझसे प्यार करते हो? तो मैं एकदम सोच में पड़ गया। मैंने कहा, आंटी प्यार तो मैंने आपसे पहले ही नज़र में कर लिया था, लेकिन सोच नहीं पा रहा था कि आपसे कैसे कहूँ। यह सुनकर आंटी ने अपने दहकते हुए होठों को कर रस पिलाना शुरू कर दिया और ऐसे एक दूसरे से लिपट गए जैसे पता नहीं कब के मिले हों। फिर मैं अपने घर आ गया। दूसरे दिन आंटी मेरे मम्मी के मामी के पास आई और बोली, कल रात को मुझे ऐसा लगा कि कोई कि कोई मेरे घर में घुस आया है और मैं डर गई, पूरी रात नहीं सो पाई। मामी ने कहा, तुम राज को अपने घर सुला लेना, मैं राज से कह दूँगी। रात को करीब आठ बजे मामी ने कहा, तुम आंटी के यहाँ सो जाना, उन्हें रात में डर लगता है। मैंने नाटक करते हुए कहा, मुझे वहाँ नींद नहीं आएगी। तो मामी बोली, एक दो दिन की ही तो बात है, तुम वहीं सो जाना। रात को मैं आंटी के यहाँ गया तो आंटी बिस्तर पर लेटी हुई थी। मैंने कहा, आपने खूब अच्छा बहाना सोचा। आंटी बोली, राज मैं तुम्हारे प्यार में पागल हो चुकी हूँ, तुम्हारा साथ पाने के लिए हर समय बेचैन रहती हूँ। तुम तो जानते हो कि कब से अकेली रह रही हूँ। आखिर मेरी भी तो इच्छा होती है कि मुझे एक आदमी का सानिध्य मिले। फिर क्या था, मुझे खुली छुट्टी मिल चुकी थी। मैंने आंटी के होठों पर अपने होठ रख दिए और हमने सारी हदें पार कर दी और फिर सो गए। सुबह जब मैं घर टाइम से नहीं पहुँचा तो मेरी चाची आंटी के घर आ गई और हम दोनों को ऐसी स्थिति में देखा और बोली, ये सब क्या है, ये सब क्या चल रहा है? बोला मैं बोला कि मैं आंटी से प्यार करता हूँ और आंटी भी मुझसे। चाची बहुत गुस्सा हुई, आंटी पे बो आंटी पे ऐसे बोली, कि कम से कम अपनी उम्र का तो लिहाज किया होता, ये तुमसे कितना छोटा है और तुम तलाकशुदा भी हो। आंटी रोने लगी। मैंने चाची को बोला, प्यार में कोई सीमा नहीं होती। चाची ने बहुत समझाया पर हम नहीं माने। चाचा को भी सब पता चल गया। मैंने कहा, हम शादी करना चाहते हैं। चाची बोली, समाज में हमारी बहुत थुकाई होगी, पर मैं नहीं माना। और चाचा ने चाची को भी समझाया कि ये लोग एक दूसरे के साथ संबंध कायम कर चुके हैं और एक दूसरे से प्यार भी करते हैं। मैं बोला, हम शादी करके खुश रहेंगे। फिर सब मान गए। हमने शादी की, अब खुशी खुशी रह रहे हैं एक दूसरे के साथ और एक बच्चा भी हुआ है हमारा। तो दोस्तों, प्यार की उम्र नहीं होती। क्या एक तलाकशुदा औरत को फिर से शादी करने का हक नहीं, खुश रहने का हक नहीं है? ज़रूर है। अगर साथ निभाने वाला मिल रहा है तो उसे भी हक है कि वो एक नई ज़िंदगी शुरू करे। गलत रास्ते पर जाने के बजाय अगर शादी करके खुशी और इज़्ज़त से जिया जा सक जी जी सकती है तो लोगों को उसका साथ देना चाहिए, ना कि उसको ताने दें। अगर कभी ऐसा हो भी जाए कि औरत मर्द की उम्र में फासले हैं तो उम्र मायने नहीं रखती, बल्कि प्यार मायने रखता है और एक दूसरे का साथ निभाना मायने रखता है। और गलती हो जाए तो उसे कबूल करो और उसकी ज़िम्मेदारी लेना सीखो। अपनी ज़िंदगी का और खुशियों का फ़ैसला लोग क्या सोचेंगे, क्या बोलेंगे सोच कर कभी मत बदलिए, क्योंकि आपकी ज़िंदगी आपकी है और आपके लिए क्या सही है उसका फ़ैसला आप खुद करो। दोस्तों, उम्मीद करती हूँ ये छोटी सी कहानी आपको पसंद आई होगी। कहानी के बारे में आपकी क्या राय है comment में ज़रूर से बताइएगा। मेरे चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर से करना। मिलते हैं अगली कहानी में, तब तक के लिए धन्यवाद।